Friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को Sweater Design बता रही हूँ और ये दो कलर का डिज़ाइन है और इस डिज़ाइन को आप बच्चों के Sweater में, कार्डिगन में, कैप में, शॉल में, लेडीज़ कार्डिगन जैकेट में भी अप्लाई कर सकते हैं इसको। फ्रेंड, वीडियो को आप लोग पूरा देखना, स्किप नहीं करना और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना। तो चलिए बताती हूँ कैसे डिज़ाइन बना हुआ है, कितने फंदे में। इसमें देखो हमने सत्रह फंदा लिया है, इसी में हम डिज़ाइन बताएंगे। तो बॉर्डर हमने एक कलर से बनाया, अब इसके बाद हमें दूसरा कलर लगाना है। ये देखो फर्स्ट वाला फंदा हमें स्लिप नहीं करना, इसको बुनाई करना है। एक फंदा हो गया और इसको हम इसे टाइट कर देंगे। फिर ये तीन फंदा हम स्लिप करेंगे, देखो एक दो तीन, फिर एक फंदा बनाएंगे ऐसे, फिर एक दो तीन, फिर एक फंदा बनाएंगे, एक दो तीन, फिर एक फंदा बनाएंगे। ये तीन तीन फंदा हमें पहली सिलाई में स्लिप करना है और एक फंदा हमें बुनाई करना है सीधी सिलाई में। अब उल्टी तरफ से देखो कैसे करना है इसको। अभी फर्स्ट वाला फंदा हमने लिया, अब एक फंदा इसमें से बनाएंगे पहले, देखो ये दो हो गया। अब ये बीच वाला फंदा हम स्लिप करेंगे, एक फंदा। अब एक फंदा इसको हम बुनाई करेंगे, एक, फिर ये दो और ये तीन, एक फंदा स्लिप करेंगे, बीच वाला फंदा हमें स्लिप करना है, एक दो तीन, फिर बीच वाला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, एक दो तीन, ये बीच वाला स्लिप कर लेंगे। अभी लास्ट में दो फंदा बुनाई कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन की दूसरी सिलाई कंप्लीट हुई, एक सिलाई सीधा एक सिलाई उल्टा। अब हमें देखो क्या करना है इधर। अब इसी कलर से हमें अभी बनाना है, चार सिलाई में हमारी डिज़ाइन कंप्लीट होती है। अब इसको हम पूरा सीधा सीधा बनाएंगे, सीधी तरफ से पूरा हम सीधा सीधा बनाएंगे। देखो दो सिलाई हमें सिंपल बनाना है और दो सिलाई जैसे मैंने आपको बताया, फर्स्ट सिलाई और सेकंड सिलाई। अब ये देखो तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई सीधा सीधा। अब ये चौथी सिलाई है उल्टी तरफ से, इसको भी हम पूरा बुनाई करेंगे, केवल उल्टा उल्टा फंदा। ये पूरे फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे।
अभी चार सिलाई कंप्लीट हो गई। आप देखो अब यहाँ हमें दूसरा कलर लगाना है। अब हम दूसरे कलर से बनाएंगे यहाँ। अब हम यहाँ दूसरा लगाएंगे। देखो तो फर्स्ट वाला फंदा हम पहले एक फंदा पिंक बनाएंगे, फिर से हम तीन फंदा स्लिप करेंगे, एक दो और ये तीन, फिर इसको बुनाई करेंगे, फिर एक दो तीन, फिर इसको बुनाई करेंगे, एक दो तीन, फिर एक फंदा बुनाई करेंगे, एक दो तीन। अब देखो डिजाइन की पहली सिलाई में हमें ऐसे बनाना है, एक फंदा हम बुनाई करेंगे और तीन फंदा हम स्लिप करेंगे। जब भी आपको कलर चेंज करना होगा तो पहली सिलाई ऐसे ही बनाना है, जैसे मैंने फर्स्ट में बताया आपको। और दूसरी सिलाई में देखो कैसे बनाना है। फर्स्ट वाला फंदा स्लिप करके स्लिप करो या इसको बुनाई करो, फिर इसके बाद एक फंदा ये बना लेंगे हम और बीच वाला फंदा हम स्लिप करेंगे। जो तीन फंदा हमने स्लिप किया था सीधे तरफ से, उसमें से हमें उल्टे तरफ से बीच वाला फंदा स्लिप करना है और दोनों साइड का फंदा हमें बुनाई कर लेना है। अभी देखो एक फंदा ही स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। अभी ये दो फंदा हम बुनाई कर लेंगे। तो दो सिलाई हमें ऐसे बनाना है और इसके बाद दो सिलाई हम सिंपल बना लेंगे। देखो भाई उसी कलर से सीधे तरफ से सीधा बनाएंगे पूरी सिलाई को और उल्टे तरफ से पूरा उल्टा बनाएंगे। तो चार सिलाई की डिजाइन है और ये बच्चों के लिए बहुत परफेक्ट डिजाइन है। कलर आपको जो पसंद आए वो लगा सकते हो। हम देखो उल्टे तरफ से ये चौथी सिलाई है, तो चार सिलाई में पूरा कंप्लीट होता है ये।
ये देखो कंप्लीट हो गया। हमने इसमें दो डिज़ाइन देखो बनाया, डिज़ाइन बन के हमारी रेडी है। ये पतला धागा है जो हमने आपको दिखाया बना के रखे हैं, वो हमारा थोड़ा मोटा धागा से है। और नौ नंबर सिलाई से आप इसको बनाओगे ना, नौ नंबर सिलाई या दस नंबर सिलाई जो भी आपको बनाना है, तो ये बहुत प्यारा डिजाइन है। ऐसे देखो बनने के बाद ऐसे ही डिजाइन लगेगी। तो डिजाइन मेरी पूरी कंप्लीट है, जैसे मैंने आपको बताया सेम उसी तरीके से बना हुआ है। और इसको आप लोग ज़रूर बनाइए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर SUBSCRIBE करना ना भूलें। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।